हेलो गाइज, कल हम लोगों ने घातांक और करनी पढ़ा था। घातांक और करनी का कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट सब जाने थे, वहाँ पर जान लिए थे। और घातांक और करनी के बारे में मैंने पहले भी बता दिया था कि घातांक और करनी में ट्रिक बहुत कम और कॉन्सेप्ट ज़्यादा काम करता है। हम लोग कौन, चाहे दुनिया का किसी भी बुक में किसी भी टीचर से पढ़ना हो तो वही होगा। तो हम लोग कॉन्सेप्ट पर ज़्यादा फोकस करेंगे, कॉन्सेप्ट के लिए आते हैं। तो बारी बारी से पहले अब घातांक और एवं करनी है तो घातांक के बारे में पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे। कल मैंने हालांकि बता दिया था बहुत कुछ। तो आज घातांक और करनी में यदि एक एक आध पॉइंट है वो भी देख लेते हैं। सपोज डेट यहाँ कहीं पर यदि लिखा हुआ हो ए पर पावर माइनस एन, ए पर पावर माइनस एन लिखा हुआ हो, टॉपिक पे आते हैं, ए पर पावर माइनस एन लिखा हुआ हो और उसे हम ये माइनस को हमको बदलना हो, घातांक की बात कर रहे हैं, सिर्फ घातांक की बात, ए पर पावर माइनस एन हो उसको हम पॉजिटिव में लाएंगे, क्या करेंगे उसको हम धनात्मक चिन्ह में बदलेंगे। तो कैसे करेंगे, तो इसको सिर्फ कुछ करना नहीं है, सिर्फ one power one by A to the power N हो जाएगा। ठीक है, सपोज ऐसा ही रहा, वन बाय ए पर पावर माइनस एन रहा, इसको बदलना हो तो जस्ट यही करना होगा, ए पर पावर एन हो जाएगा, सिर्फ इसको इन्वर्स कर देना है, मतलब उल्टा कर देना है। एक आध पॉइंट ये था, मतलब घातांक में, घातांक में हालांकि हम लोगों ने कल पढ़ लिया था। अब घातांक में कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे, कल भी देखे थे हालांकि आज भी देखते हैं। क्वेश्चंस ये है, थ्री पर पावर टेन गुने सत्ताईस का स्क्वायर बराबर नाइन का स्क्वायर गुने थ्री पर पावर एन। इसे हम मतलब मिटा देते हैं, ये आप लोगों ने देख लिया होगा। सिर्फ कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना है, बस कुछ नहीं है। और एन हो तो एन का वैल्यू क्या होगा, एन का मान क्या होगा, ये आपका SSC CGL में पूछा गया है, SSC CGL में ये क्वेश्चन पूछा, पूछा हुआ है। इसको बनाना हो, क्वेश्चन आपका ये है, निकालना ये है, आसानी से और धीरे धीरे इम्तिहान समझेंगे हम लोग। इसको क्या करना होगा, कुछ नहीं, थ्री पर पावर टेन है गुना सत्ताईस को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं क्या, थ्री का क्यूब और इसको इस तरह से, इसका वैल्यू हो गया ना सत्ताईस। इस थ्री का मैंने कल घातांक में बताया, तीन बार इसको हम करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, तीन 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 सत्ताईस हो गया, यही तो लिखा हुआ है यहाँ, है ना। तो हमको इस तरह से लिखना है, हम लिख सकते हैं इसको, लिख लिए उसको, इसको क्या करेंगे, थ्री का स्क्वायर है, इसको हम स्क्वायर कर दिए, गुना थ्री पर पावर एन हो गया।
थोड़ा गौर करना है। थ्री पर पावर टेन गुने थ्री पर पावर ऐसा रहे तो क्या होगा, इसको ध्यान में भी रखना है। तो x पर पावर टू है, उसके बाद इस पर कुछ भी रहे, कुछ भी रहे, जैसे के पी है, कुछ भी है इस पे पावर, x पावर क्या हो, के गुना पी हो जाएगा। वही इसी प्रकार से इसको तीन दूना क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। और यहाँ भी तीन पर पावर चार गुने थ्री पर पावर एन हो जाएगा। ठीक है, तो हम यह क्या करेंगे, बताए थे कि आधार समान रहने पर क्या होता है, गुणों में पावर जुड़ जाता है। तो three power ten three power क्या हो जाएगा, टेन प्लस सिक्स सिक्सटीन हो जाएगा, इज इक्वल टू ये क्या हो जाएगा, थ्री पर पावर फोर गुने थ्री पर पावर एन हो जाएगा। तो हम इसको क्या कह सकते हैं कि सॉरी, इसको बार बार लिखने से बेहतर है कि हम डायरेक्ट यहाँ ही काम कर लेते हैं। आधार समान है तो गुना में पावर क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, फोर प्लस एन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फोर प्लस एन हो जाएगा। तो अब जानते हैं यदि दोनों का बेस समान है तो इसका क्या होगा, पावर भी समान होगा। जैसे घात में ये रूल है कि ए पर पावर ए पर पावर एन है और यहाँ भी ए पर पावर एम है, तो क्या हो जाएगा, मेरा यदि बेस समान रहेगा दोनों का तो पावर भी मेरा क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा ये। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना है। तो क्या होगा, तो four plus n, four plus n is equal to क्या हो जाएगा, सिक्सटीन। तो एन बराबर क्या हो जाएगा, sixteen minus four is equal to twelve हो जाएगा। यही आपका तो आंसर हो गया ना। तो इसमें क्या है, इस तरह से इसको बनाना है, इसमें कॉन्सेप्ट ही काम करेगा और दूसरा कोई काम है नहीं। ये इस तरह से है। अब हम लोग दूसरा क्वेश्चन को देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन ये रहा, अंडर रूट टू गुने अंडर रूट थ्री का घातांकीय रूप क्या होगा, यानी घातांक में ही इसको हमको बताना है। क्या करना है, घातांक में ही बताना है। इसको क्या करेंगे, <clears throat> तो रूट यहाँ हम कल भी बताए थे कि रूट अंडर रूट में है तो क्या हो जाएगा, ऐसे रूट टू गुने रूट थ्री है या रूट है एम गुने रूट एन है, तो हम इसको बताए थे कल एम गुना एन हो जाएगा, बताए थे। हम इसको रिवाइज करते हुए निकल रहे हैं। ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, रूट टू गुने रूट थ्री क्या हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रूट सिक्स हो जाएगा। अब इसको देखना है कि हम इसको लिख सकते हैं, रूट सिक्स को हम क्या लिख सकते हैं, सिक्स पर पावर एक बटा दो नहीं लिख सकते हैं क्या, आसानी से लिख सकते हैं सिक्स पर पावर एक बटे दो, यानी सिक्स पर पावर हाफ आ गया। तो हम इसको सिक्स पर पावर एक बटा दो लिखे और इस रूट को भी ख़त्म करना हो तो क्या करेंगे, एक बटे दो से पावर में यही आ जाएगा। तो क्या होगा, तो एक सिक्स पर पावर वन बाय फोर हो जाएगा। हमको कहा है घातांक के रूप में ही रहने देने के लिए, तो हमने उसको इसी फॉर्म में रहने दिया।
तो इस तरह से इसमें क्या है, कुछ नहीं है। अगला क्वेश्चन ये है कि इकतीस पर पावर सात पॉइंट पाँच है, इकतीस पर पावर सात पॉइंट पाँच है भागा इकतीस पर पावर तीन बटे दो गुने इकतीस पर power minus three is equal to root इकतीस पर पावर एक्स। एक्स का वैल्यू हमको निकालना है, देखना है हमको क्या करना है। इकतीस पर पावर सात पॉइंट पाँच, ठीक है, भागा इकतीस पर पावर तीन बटा दो है, तो इसको हम वन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, भाग देंगे तो वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। इकतीस पर पावर माइनस थ्री और अंडर रूट इकतीस पर पावर एक्स, ये हमको निकालना है। भाग में पावर क्या हो जाता है, घट जाता है, इकतीस पर पावर सिक्स हो जाएगा। ये दोनों का काम करेंगे तो इकतीस पर पावर माइनस थ्री हो गया और ये अंडर रूट इकतीस पर पावर एक्स तो चलता ही रहेगा, ठीक है। अब घटाएंगे गुना में पावर क्या हो जाता है, जुड़ जाता है, तो यहाँ सिक्स हो जाता है, तो क्या हो जाएगा, ये जाएगा प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ क्या हो जाएगा, छः में से तीन जाएगा तो क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। इकतीस पर पावर तीन इज इक्वल टू रूट इकतीस पर पावर एक्स। अब थोड़ा सा इसको गौर से देखना है, इसको हमको इसके रूप में लाने के लिए हमको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। अंडर रूट इकतीस यहाँ भी करना होगा, तो करेंगे कैसे करेंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा। अंडर रूट मैंने मान लिया कि इकतीस लिख दिया इसको, ठीक है, अंडर रूट इकतीस लिख दिया, इसको हमने इस प्रकार से लिख दिया सिक्स, ठीक है, अंडर रूट इकतीस पर पावर एक्स हो जाएगा, ठीक है, जो उस तरफ था मैंने रहने ही दिया। तो अब देखिए यही वाला चीज़ ये है, यही वाला चीज़ क्या है, ये है। क्यों, इसको सॉल्व कीजिए, रूट इकतीस पर पावर क्या है, सिक्स है, इसको हम क्या कर सकते हैं, इकतीस को इकतीस पर पावर वन बाय टू, ये सिक्स है तो गुना छः, दो तिया छः, तो इकतीस पर पावर तीन नहीं हो गया क्या, हो गया ना। तो सेम उसी प्रकार से वही चीज़ है, इसलिए इसको हम इस फॉर्म में मतलब लाने के लिए ताकि आधार समान हो जाए, तो x बराबर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, क्योंकि बेस समान हमने कर दिया है। तो आपका आंसर यही हो गया, इसमें से कुछ नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर कि two, two to the power two x minus one y बराबर सोलह और टू पर power x plus y is equal to बत्तीस, तो हमको एक्स वाई का वैल्यू निकालना है। आसान है, थोड़ा इसमें ध्यान देने की बात है। ऐसे हम ट्रिक से भी बताएंगे तो ट्रिकली तुरंत खत्म हो जाएगा, इसमें ट्रिक काम कर जाएगा, कहीं कहीं करता है, मैंने पहले ही बताया है कि कहीं कहीं काम करता है। तो ये किस तरह से बनेगा तो थोड़ा सा देखना है इसको। आप दो तरह से इसको बना सकते हैं, लेकिन पहले हम ट्रिक से ही बता देते हैं आपको।
देखिए टू दोनों का दोनों साइड का गुना कर देना है, दोनों तरफ के एल एच एस, एक तरफ के एल एच एस को एल मतलब एक तरफ और आर एच एस को एक तरफ, यानी कि दाएँ साइड बाएँ साइड को एक तरफ गुना कर देना है और दाएँ साइड को एक तरफ गुना कर देना है। तो क्या हो जाएगा, टू पर पावर एक्स माइनस वाई, ठीक है। तो ये आधार समान है तो क्या हो जाएगा, गुना में इसको गुना करना है, क्या क्या बोले थे गुना करने के लिए, टू पर पावर एक्स प्लस वाई इस तरह से हो जाएगा, ये गुना हो गया। और इसको हमको क्या करना है, सोलह गुने बत्तीस कर देते हैं, ये मतलब ट्रिकली थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा उससे। तो क्या कर सकते हैं, आधार समान है तो क्या हो जाएगा, गुना में पावर जुट जाता है, two x minus y plus x plus y is equal to सोलह गुने बत्तीस है, है ना। तो अब इसको गौर से देखिएगा, टू पर पावर क्या हो जाएगा, एक्स है तो यहाँ वाई और वाई ये खत्म हो जाएगा, टू एक्स और एक एक्स क्या हो जाएगा, थ्री एक्स हो गया। अब इसको देखना है, सोलह है, इसको सोलह को आप क्या कर सकते हैं, दो पर पावर चार लिख सकते हैं और इसको लिख सकते हैं दो पर पावर पाँच लिख सकते हैं। अब देखिए टू पर power three x is equal to आधार समान रहने पर गुना में पावर जुटता है तो ये नौ हो जाएगा, और आधार समान है दोनों का तो बराबर के दोनों तरफ है तो दोनों का पावर भी समान हो जाएगा। Three is x is equal to nine, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। यही आपका एक्स का वैल्यू आ गया। यदि y का वैल्यू निकालना हो तो x का वैल्यू किसी एक में से रख दीजिए आप, y का वैल्यू निकल जाएगा। मान लेते हैं x का वैल्यू तीन है तो इस पर हम रख देते हैं तो क्या हो जाएगा, टू पर power three plus y, x के जगह पर मैंने थ्री रख दिया, यहाँ थ्री है, इज इक्वल टू बत्तीस है, तो टू पर power three plus y is equal to बत्तीस को हम टू पर पावर फाइव लिख सकते हैं, क्यों कि इसका ये फैक्टर है, यही यही आ जाएगा। तो हम क्या, आधार बेस समान होने पर आधार क्या होता है, बी बराबर होता है थ्री, आधार समान रहने पर क्या होता है, पावर भी बराबर हो जाता है दोनों तरफ का। Three three plus y is equal to five, तो अब देखिए y बराबर क्या हो जाएगा, पाँच में से तीन जाएगा क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। यही तो आपका आंसर था, यही आपको करना था। इतना ही। आज गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, बहुत परेशानी से वीडियो बनाना पड़ता है आप लोगों के लिए, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए, इससे मेरा हौसला बहुत बढ़ता है और आप इतना ही आप मेरे लिए हेल्प कर सकते हैं। Thank you.